Dear students, good morning. I hope you are fine. बेटा आपकी ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। I hope कि आप इन्हें अच्छी तरह से समझेंगे और अपना वर्क ठीक टाइम पर पूरा करेंगे और डेली की डेली करेंगे बेटा, ठीक है। डेली का वर्क डेली करना है आपको, ठीक है। आप देखिए बेटा, आज हम Weavers में स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना Chapter-14 Reaching Home, घर पहुंचना। रीच में होता है बेटा पहुंचना, घर पर पहुंचना। अब देखिए बेटा, घर पर पहुंचने के लिए इसके अंदर क्या है, कैसे घर पहुंचना है, ये पढ़ते हैं। You are invited to a friend's house. क्या कि आपके फ्रेंड का बर्थडे और आपके फ्रेंड ने आपको इनवाइट किया, अपने घर पर बुलाया है बर्थडे के ऊपर। You have the address, उन्होंने क्या किया, आपके फ्रेंड ने आपको एड्रेस दे दिया है कि मेरे घर का ये पता है और आपको आ जाना है। तो आप कैसे पहुंचेंगे अपने फ्रेंड के घर? आपके पास एड्रेस है लेकिन आपको ये नहीं पता है कि कौन सी डायरेक्शन में जाऊं मैं, किधर जाऊं, तो आप कैसे पहुंचेंगे? How can sorry who can you ask, तुम किससे पूछोगे बेटा, कौन तुम्हें बताएगा, ठीक है। तो बेटा इसके लिए हम क्या करेंगे, अगर गांव में है तो या तो हम किसी व्यक्ति से पूछेंगे, वहाँ पर भी बेटा अगर नहीं पता चल रहा तो हम क्या करेंगे, अपने फ़ोन को ओपन करेंगे, फ़ोन में क्या करेंगे हम उसके अंदर लोकेशन डाल करके लोकेशन डालेंगे, जीपीएस सिस्टम स्टार्ट करेंगे बेटा, और वहाँ से हम क्या करेंगे उसकी डायरेक्शन का पता लगा लेंगे उस एड्रेस के ऊपर, ठीक है। आगे देखिए बेटा, I don't know what to say, मैं नहीं जानती कि आप क्या कह रहे हैं। I don't know what to do, मैं नहीं जानती कि क्या करना है। सैड स्मिता सॉफ्टली, स्मिता ने आराम से धीरे से कहा। क्या कि स्मिता के पास बेटा कोई कॉल आया और कॉल में क्या पूछा गया है, कॉल में उसके अंकल हैं, उसके अंकल ये पूछ रहे हैं बेटा कि ये जगह कहाँ पर है, आपका जो घर है ना, मेरे पास एड्रेस नहीं है, एड्रेस बता दीजिए, आपका घर कौन सी डायरेक्शन में है, बस स्टॉप से ये बता दो। लेकिन स्मिता इस बारे में नहीं जानती है कि वो कहाँ पर है, ठीक है। आप देखिए, could you call again in 10 minutes please. अब स्मिता क्या कहती है बेटा कि आप मुझे 10 मिनट बाद कॉल करना, क्या आप मुझे 10 मिनट बाद कॉल कर सकते हैं, दोबारा से करना। She said in to phone. अब वो फ़ोन के अंदर उस व्यक्ति से कहती है जो फ़ोन पर बातें कर रहा है कि 10 मिनट में दोबारा से मेरे पास कॉल करना। हर मदर सिमरन, अब बेटा सिमरन कौन है, स्मिता की मम्मी, ठीक है, उनकी माता जी। वो कहाँ पर थी बेटा, वो बाथरूम में थी, नहा रही थी। तो वहाँ से वो क्या करते, came out of the bathroom 5 minutes later. 5 minute में, 5 मिनट बाद क्या होता है कि स्मित, उसकी मम्मी जो है ना सिमरन, स्मिता की, वो बाथरूम से बाहर निकल आती है।
Who was it on the phone Smita she asked. क्या कि उसकी माताजी जो सिमरन है ना, वो स्मिता से कहती है कि फ़ोन पर कौन था बेटा। वो उससे पूछ रही है कि फ़ोन पर कौन था। आपके साथ भी बेटा कई बार ऐसा होता है कि किसी का फ़ोन आता है, आप अटेंड करते हो, मम्मी कुछ काम कर रही है, पापा नहीं है, तो फिर आप बाद में वो आपसे पूछते हैं कि बेटा कौन था, तो आप उनको बताते हो, ठीक है। सेम ऐसा ही बेटा सिमरन के साथ ना, सॉरी स्मिता के साथ होता है और सिमरन उससे पूछ रही है बेटा। अब वो क्या कहती है, Shyamla uncle from the village. कौन था बेटा फ़ोन के ऊपर? वो स्मिता के अंकल थे जो, जिनका नाम था श्यामला, जो गांव में रहते थे बेटा, ठीक है। He was asking for direction to come from the main bus stop. वो क्या पूछ रहे हैं, मेन जो मुख्य बस स्टॉप है उनके गांव का, वहाँ से घर की डायरेक्शन पूछ रहे हैं कि कौन सी दिशा में है, किस साइड में मुझे जाना है। सैड स्मिता, स्मिता ने कहा। वो घर के बारे में पूछ रहे हैं कि कहाँ जाना है। आगे देखिए, अब माताजी क्या कहती है उसकी, स्मिता की, Smita do you know our address, क्या तुम अपना एड्रेस जानती हो, हमारा एड्रेस जानती हो कि हमारा एड्रेस क्या है। Did you give it to him, क्या तुम उस एड्रेस को अपने अंकल को दे दोगी, उसे दे सकती हो, वो कह रही है दे दोगी। सी आस्क, उसने पूछा। ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स में निसंदेह, I know our address, मैं अपना एड्रेस जानती हूँ। Said Smita crossly, crossly mean गुस्से से, एकदम गुस्से से स्मिता क्या कहती है, ऑफ कोर्स निसंदेह मैं तो अपना एड्रेस जानती हूँ। And she said it very quickly, और फिर वो इसे जल्दी से बोलती है, अपने एड्रेस को बोलती है कि हाँ निस्संदेह मैं तो जानती हूँ, और जल्दी से अपना एड्रेस बताती है अपनी मम्मी को कि क्या एड्रेस है, ठीक है। और वो बेटा वो एड्रेस किस लैंग्वेज में बताती है, वो जैसे कि स्कूल में टीचर बताते हैं ना कि ये हमारा क्या है कि सौर मंडल है, ये यूनिवर्स है, यूनिवर्स के अंदर अर्थ, यूनिवर्स में आती है अर्थ, अर्थ के अंदर कॉन्टिनेंट है सेवन, ठीक है, सेवन कॉन्टिनेंट में एक एशिया कॉन्टिनेंट है, उस एशिया कॉन्टिनेंट में हमारा इंडिया है, इंडिया के अंदर ये सिटी है, इस तरह से बेटा वो बताती है। अब वो क्या बता रही है देखिए, क्या बताया उसने, उसने बताया कि twenty sorry two A skip top apartment की जो हमारा घर है ना वो है टू ए स्किप टॉप अपार्टमेंट में है। रोड कौन सा है, स्लिप रोड के ऊपर है। ये स्लिप रोड कहाँ है, आर के पुरम में है। आर के पुरम कहाँ है, ट्रिची में है। ट्रिची कहाँ है, इंडिया में। इंडिया एशिया के अंदर, एशिया कहाँ है, अर्थ के ऊपर। अर्थ कहाँ है, मिल्की वे गैलेक्सी में। और मिल्की वे कहाँ है, यूनिवर्स में। वो ऐसे बताती है, ठीक है। क्या मतलब हुआ, यूनिवर्स के अंदर मिल्की वे गैलेक्सी है जिसके अंदर अर्थ है, अर्थ के ऊपर एशिया कॉन्टिनेंट है, उसके अंदर क्या है, इंडिया हमारा कंट्री है, कंट्री के अंदर ट्रीची प्लेस है जिसका पिन कोड दे रखा है six two zero zero one nine. इसके अंदर आर के पुरम एक प्लेस है जहाँ पर स्लिप रोड है इस आर के पुरम में, और इसके अंदर two A skip top apartment हमारा घर है। अब बेटा उसने जब ये एड्रेस बताया इस तरह से तो उसकी माताजी को हंसी आ जाती है। क्यों? क्योंकि उसने एड्रेस इतना लंबा और इतना बता दिया था कि जबकि उसके अंकल तो बस स्टॉप पर ही थे। अब her mother laughed out loud. अब उसकी माताजी जो है ना, उसकी जो एड्रेस बता रही है ना स्मिता, उसको सुन करके बहुत तेज़ी से हंसने लगती है, लाउड तेज से हंसती है बेटा, ठीक है, उसको हंसी आ गई उस। अब स्मिता वाज हर्ट। और बेटा कई बार क्या होता है कि जब हम कुछ बातें बताते हैं ना और वो बात, उन बातों के ऊपर कोई हंस देता है ना तो हमें ठेस लगती है, ठीक है, हमें ठेस पहुंचती है। तो स्मिता को भी क्या होता है कि उसकी मम्मी की हंसी की आवाज़ सुनकर उसके हर्ट होता है, उसको ठेस लगती है। वाई आर you laughing, और वो कहती है कि तुम हंस क्यों रही हो, आप क्यों हंस रही हो मेरी बात पर, ठीक है, मैंने तो एड्रेस सही बताया, फिर आप क्यों हंस रहे हो, I am right, मैं तो ठीक हूँ, ठीक है, मैं ठीक हूँ, मैंने सही बताया, फिर आप क्यों हंस रहे हो। That is what we all say in school, ये वही बताया है मैंने जो हम सब स्कूल के अंदर कहते हैं, जो स्कूल में हमारे टीचर बताते हैं ना, वही सब मैंने बताया है, ठीक है, वो ऐसे कहती है। Trichy is in India, Trichy कहाँ पर है, इंडिया के अंदर है। India, India is in Asia, India कहाँ है, एशिया में है। Asia is in और sorry Asia is on earth, Asia कहाँ पर है, अर्थ के ऊपर है। And earth is in universe, और अर्थ कहाँ है, ब्रह्मांड में। हमारे टीचर हमें यही बताते हैं और मैं वही सब बता रही हूँ। क्या बताते हैं हमारे टीचर कि ट्रिची इंडिया में है, इंडिया एशिया में है, एशिया अर्थ पर है, अर्थ कहाँ है, यूनिवर्स में। हमारे टीचर ने तो हमें यही बताया और उसी हिसाब से मैं उसी तरह से मैंने अपना एड्रेस बता दिया, इसलिए इसमें हंसने की बात नहीं है, वो ये कहती है। अब देखिए आगे, ओके ओके, अब वो क्या कहती है उसकी मम्मी, ओके ओके, ठीक है ठीक है, I get it, मैंने इसे मान लिया है तुम्हारी बात को, ठीक है, गुस्सा मत हो, ये ठीक है। हर मदर सैड स्माइली, हंसते हुए उसकी माताजी कहती है, earth is in the Milky Way galaxy, जो कि यूनिवर्स में है, वो सब ऐसे बताती है बेटा, ठीक है बेटा। आगे का लेसन जो है ना हम कल पढ़ेंगे, कल रीड करेंगे बेटा। आज के लिए आपको यही काफ़ी है बेटा, आप इसे ध्यान से समझना स्टार्टिंग से लेकर के बेटा, और ये वाला पेज जो है ना आपको पूरा अच्छी तरह से रीड करना है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप क्या करोगे, अपने पेरेंट्स की हेल्प ले लोगे बेटा, ठीक है, उनकी हेल्प से आप ये लेसन समझ लोगे, ठीक है। वीडियो ओपन, जब आप वीडियो चलाते हो तो अपने पेरेंट्स को साथ बैठा के बेटा फिर चला लेना, और कुछ भी प्रॉब्लम आए तो अपने पेरेंट्स की हेल्प लेना बेटा, ठीक है। सबको रीडिंग करनी है बेटा। ओके, thanks बेटा।